अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, जिसमें कुछ बेसिक क्लासेस हैं वो आपको उसका भी वीडियो मिल जाएगा। ओके, चलिए अब कह रहे हैं नेक्स्ट रूल कि अगर हैज़ have had दिख तो रहा है, ठीक है, लेकिन सेंटेंस में बीन दिख रहा है। क्या दिख रहा है? बीन। नोट किया जाए इस बात को कि हैज़ have had के बाद क्या दिख रहा है आपको? बीन, ठीक है। तो इसके बाद we four होगा। क्या होगा? We four होगा या फिर we three होगा। We four होगा या we three होगा, दो बातें होगा और कुछ भी नहीं होगा। या तो we four होगा या तो we three होगा। लेकिन इसमें क्वेश्चन जो पूछा जाता है ना, आपको बीन पूछा जाएगा ऑप्शन में। इससे बहुत सारा क्वेश्चन, इस रूल से हर एक टाइप का क्वेश्चन, कितना क्वेश्चन पूछा जाता है इसका कोई लिमिट नहीं है। अभी आप देखिएगा इससे कितना ज़्यादा प्रैक्टिस कर सकते हैं हम लोग। ध्यान देने वाली बात है कि अगर we four दिखेगा ना, क्या दिखेगा? We four दिखेगा, तो इस सेंटेंस में आपको सिंस या फिर फॉर भी दिखेगा। क्या दिखेगा? सिंस या फॉर भी दिखेगा। कब? जब बीन के बाद आपको we four दिखे, ठीक है ना। और इसके बाद जो है आपको वो टाइम दिखेगा, कोई टाइम जैसे मंडे, ट्यूसडे, लास्ट टाइम, कुछ भी इस तरह का दिखेगा। यानी हैज़ have had के बाद अगर ये बीन दिखे, इसीलिए हमने इसको बॉक्स में लिखा है कि बीन बड़ा काम का चीज़ है। अगर बीन दिखे तो यहाँ पे क्या होगा? We four होगा, we three भी हो सकता है। ये वॉइस का स्ट्रक्चर होगा। किसका स्ट्रक्चर होगा? वॉइस का स्ट्रक्चर होगा, ठीक है। तो आपको इस तरह का क्वेश्चन नहीं पूछा है कभी भी, है ना, कि we three दे दिया और आपको पगलाने के लिए दे दिया, नहीं। उसका टारगेट यही होता है कि टेंस से क्वेश्चन पूछे, और ये हमारा टेंस है। ये क्या है हमारा? ये वाला जो पहला लाइन का स्ट्रक्चर है वो क्या है? टेंस है। अगर आप यहाँ पे we three लगा हुआ देखेंगे तो वो क्या है? वॉइस है। और वॉइस का क्वेश्चन एक्टिव पैसिव करके पूछा गया है। क्या? एक्टिव और पैसिव करके पूछा गया है। इसलिए आप निश्चिंत रहिए कि we three नहीं ही रहेगा। अगर रहेगा तो आप आराम से जान जाएंगे जब आपको हम एक्टिव पैसिव का रूल पढ़ाएंगे, ठीक है। तो अदरवाइज आप दिमाग में ये सेट करके रखिए कि अगर किसी सेंटेंस में बिन दिख जाए और उस सेंटेंस में सिंस फॉर भी लगा हुआ हो, है ना, तो आप आराम से क्या लगा दीजिएगा? We four लगा दीजिएगा। अगर आपको ये पूरा दिख जाए तो आप क्या लगा दीजिएगा? सिंस फॉर लगा दीजिएगा। यानी एक दो तीन, ठीक है, और ये चार, कितना क्वेश्चन इससे सॉल्व हो जाएगा बोलिए? चार क्वेश्चन। इस रूल से, इस रूल को छोड़ दीजिए, ये वाला रूल छोड़ दीजिए, इस लाइन को आप रटते हैं तो चार क्वेश्चन बनेगा। क्या क्वेश्चन बनेगा? चार क्वेश्चन बनेगा। एग्जाम में हर बार दो टाइप का क्वेश्चन पूछता है, इसमें इसमें चार क्वेश्चन है। तो चलिए अब क्वेश्चन कैसे पूछेगा ये भी ध्यान देते हैं। चलिए क्वेश्चन चार ठो पूछेगा तो पहला क्वेश्चन ए करके दे देते हैं, आप बनाइएगा। देखिए हम कहेंगे I have been dash, ठीक है, this chapter for three hours. कोई दिक्कत है? क्वेश्चन ऐसा ही पूछा, आपको ऑप्शन में वही सेम बात दे दिया, रीड, रीडिंग, ठीक है, और क्या था, रीड्स, और डी नंबर में नन ऑफ these, समझ आएंगे, नन ऑफ these. तो आंख बंद डिब्बा गायब। बोले कोई दिक्कत है? बोले एकदम इसी तरह से रहेगा कि नहीं? बच्चा का पसीना छूट जाता है कि रीड लगाए कि क्या लगाए, है ना। और जिंदगी में कभी भी कंफ्यूजन खत्म नहीं हुआ। कैसे हम बोल दिए? तो सबसे पहला कि हम बीन देख लिए, और एक बार कंफर्म होने के लिए क्या देख लिए, फॉर देख लिए। बीन और फॉर दोनों ये कंफर्म कर देता है कि यही होगा। बोले कोई दिक्कत है? एकदम रट जाइए इस चीज को। अब हम कह रहे हैं कि अगर ये नोट कीजिए पहले इसको, फिर हम इस पे दूसरा क्वेश्चन आपको देंगे। देखिए क्वेश्चन हो गया है चेंज, आपके पास ये क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। देखिए अभी तो आप जान रहे हैं यहाँ लिखा हुआ है कि हैज have had के बाद क्या लगाना है, बीन, तो आप आराम से यहाँ पे बीन लगा दीजिएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाला बात ये भी होता है कि यहाँ पे देखिए रीड है, क्या है यहाँ, रीड है, समझ रहे हैं। यहाँ पे क्या है बोलिए, we four है। तो जल्दीबाजी नहीं करना है, और आप इसको सुधार भी नहीं सकते हैं। सुधार सकते हैं क्या? नहीं सुधार सकते हैं। इसका मतलब ये क्या दर्शा रहा है कि ये हमारा पैसिव वॉइस में है।
क्या है? पैसिव वॉइस में है। तो यहाँ भी गलती कर सकता है बच्चा, लेकिन आपको यहाँ पे मेरे अनुसार ध्यान इसलिए नहीं देना चाहिए कि क्लास ट्वेल्थ में इसी लेवल का पूछेगा और यहाँ पे क्या दिया हुआ रहेगा, रीडिंग दिया हुआ रहेगा। पहला कंफ्यूजन खत्म। अगर रीडिंग नहीं भी दिया हुआ है और इस तरह का जब रहे तो इधर का रूल हमको नहीं पता, लेकिन हैव का रूल कहता है, हैव का रूल कहता है कि हमेशा क्या देना है, we three देना, हमेशा मरते दम तक। तो ये देखो बी, ये क्या है हमारा we one है, समझिएगा, ये I N G लगा है तो ये क्या है, we four है, और ये we three है, रट्टा मार लीजिए। बी वर्ब का पहुंचो, बी और we to होता है हमारा वाज वेयर, ठीक है, और we three होता है हमारा बीन, और we four होता है हमारा बीइंग, समझ रहे हैं, और we five होता है is M R. ये पढ़ा चुके हैं बेसिक क्लास में। तो ये देखिए यहाँ पे वही यूज हो रहा है, तो इससे भी आंख कान बंद करके क्या कर दिया हम, बीन लगा दिए, कोई दिक्कत है। और भी हम देख सकते हैं कि यहाँ से कुछ नहीं समझ में आए तो जिस सेंटेंस में सिंस फॉर लगा हुआ हो और हैव के बाद अगर इस तरह का ऑप्शन हो तो भी हम क्या कहेंगे, बीन लगाएंगे। दो चार तरीके से हम इस क्वेश्चन को समझ सकते हैं, कोई दिक्कत है। अब चलिए इससे रिलेटेड सारा कंफ्यूजन खत्म हो गया। इसी सेंटेंस का रूल है, लेकिन उसके लिए हम लोगों को three number rule since for के बारे में पढ़ना होगा। तो किसके बारे में, तीसरा नंबर रूल सिंस और फॉर के बारे में पहले कंफ्यूजन हटा लेते हैं। कहाँ पे सिंस लगाएंगे, कहाँ पे हम फॉर लगाएंगे, इसके बारे में हम लोग अब स्टडी करेंगे। तो ये रूल नंबर टू और उसका एग्जाम्पल में दो ही तो रहने देते हैं। और भी प्रैक्टिस आपको लाइव क्लास में क्वेश्चन बैंक जब कराएंगे तो उसमें पचासों तो क्वेश्चन हम करा देंगे इस टाइप का। वहाँ हर रूल आप कॉपी से मिलाएंगे। अभी आप रूल मेन रखिए, ज़्यादा एग्जाम्पल ठीक नहीं होगा। आप क्या कीजिए, वन टू थ्री एग्जाम्पल हटा के सिर्फ रूल रट्टा मार लीजिए, है ना, एग्जाम्पल के लिए अलग से रफ करेंगे हम लोग, ठीक है। तो आप हमारे साथ यूं ही बने रहिए और आपको कोई भी ग्रामर में प्रॉब्लम हो रहा है तो आप हमें कमेंट्स करके अपना डाउट्स पूछ सकते हैं। आप हमसे इसका पी डी एफ भी मांग सकते हैं। अगर आप हमें कमेंट करेंगे तो हम आपको पी डी एफ भी प्रोवाइड करा देंगे। हमारा क्लास उर्दू बाज़ार में हनुमान मंदिर चौक के बगल में ही है, तो आप हमसे ऑफलाइन बैच के लिए भी कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद।